हेलो स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन है आपके सामने बाइनोमियल थ्योरम चैप्टर से, जो कि इस साल iitjeemains 2023 में आ चुका है। क्वेश्चन है, if the constant term in the binomial expansion of this, ये दे रखा है आपको एक, इसका अगर बाइनोमियल एक्सपेंशन करो तो इसकी जो कांस्टेंट टर्म है वो माइनस एटी फोर के बराबर होगा। तो पहले हम यहाँ तक देखते हैं, यहाँ तक के लिए कितना सॉल्व कर पाते हैं। तो क्योंकि इसमें कहा है कि जो कांस्टेंट टर्म इसके बाइनोमियल एक्सपेंशन में जो कांस्टेंट टर्म है वो इतना है। कांस्टेंट टर्म का मतलब है फ्री फ्रॉम एक्स। तो कौन सी टर्म फ्री फ्रॉम एक्स है वो निकालने का हमारे पास फॉर्मूला होता है R equal to N P over P plus Q. अब इसमें सभी टर्म्स का मतलब क्या है, एन का तो मतलब ये है नाइन, पी का मतलब है कि इसमें जो फर्स्ट है x की पावर को p बोलते हैं और इसमें जो सेकंड है उसमें x की जो पावर है उसको q बोलते हैं। तो नाइन इंटू पी है फाइव बाई टू, पी है फाइव बाई टू और q है l। अगर हम इसको सिंप्लीफाई करें तो ये बनता है forty five over five plus two L. ठीक हो गया, यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब क्योंकि दो अननोन है इसीलिए हमारे पास आर की वैल्यू यहाँ निकल नहीं सकती है। तो क्या करते हैं हम, हिट एंड ट्रायल मेथड का इस्तेमाल करते हैं हम। 45 ओवर फाइव प्लस टू एल। तो यहाँ तक हम पहुँचे थे, तो आर की कौन-कौन सी पॉसिबल वैल्यूज मिल सकती है for different values of L. तो अगर मैं एल की वैल्यू वन रखता हूँ, एल की वैल्यू वन नहीं रख सकते हैं, कुछ और वैल्यू रखनी पड़ेगी। तो एल की वैल्यू टू रख लेता हूँ। अगर मैं एल की वैल्यू क्या रख लेता हूँ, टू, तो ये फोर हो जाएगा, ये नाइन हो जाएगा, और तो हमारे पास आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फाइव। एक तो ये मिल गया हमें, ठीक हो गया। और क्या हो सकता है पॉसिबल, अगर एल की वैल्यू ज़ीरो हो जाए तो आर की वैल्यू नाइन हो जाएगी, एक ये हो सकती पॉसिबिलिटी। और क्या हो सकता है, अगर एल की वैल्यू फाइव हो जाए इसमें तो टू फाइव ज़ा टेन और ये फाइव फिफ्टीन, तो आर की वैल्यू हमें कितनी मिल जाएगी, थ्री मिल जाएगी। ठीक हो गया, आर की वैल्यू हमें क्या मिल जाएगी, थ्री मिल जाएगी। तो यहाँ से हमें मिल गया आर की वैल्यू फाइव, आर की वैल्यू नाइन और आर की value three for all these possible values of L. अब एग्जैक्ट आर की वैल्यू कौन सी है वो हमें अगले स्टेप में पता चलेगा। अब इसमें इन्होंने क्या कहा था कि जो कांस्टेंट टर्म है वो है माइनस एटी फोर, तो आर, आर की वैल्यू तो इस फॉर्म में मिली है ना हमें, फिर हमने सिंप्लीफाई करके इस फॉर्म में लिख दिया। तो term which is free from x को हम कैसे निकालेंगे, नाइन सी आर, जो फर्स्ट टर्म होता है ये हमारे पास है x की वैल्यू फाइव बाय टू और नीचे टू है, और यहाँ पर हमारे पास है माइनस फोर ओवर एक्स की वैल्यू एल, ठीक है। यहाँ पर तो हो जाएगा नाइन माइनस आर और यहाँ पर हमारे पास कितना हो जाएगा आर, ठीक हो गया। तो किसके इक्वल लिखना है, माइनस एटी फोर के, पर x की हमें यहाँ ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि ऑलरेडी इसमें कह दिया है कि जो ये टर्म है फ्री फ्रॉम x है तो ये माइनस एटी फोर के इक्वल है, तो इसका मतलब x यहाँ पर लिखने की ज़रूरत हमें नहीं है। तो हमारे पास जो आंसर आ रहा है वो आ रहा है नाइन सी आर, नीचे टू की पावर नाइन माइनस आर और माइनस वन की पावर आर यहाँ लिख लेते हैं हम, और ये हमारे पास फोर की power r equal to minus eighty four, यहाँ तक क्लियर हो गया होगा आपको। माइनस वन की पावर आर ये है नाइन सी आर, इसको अगर ऊपर ले आए तो ये टू की पावर आर माइनस नाइन हो गया, इसको टू का टू की पावर टू आर लिख सकते हैं, ये हो जाएगा minus eighty four. Minus one की power r nine C r, ये हो गया टू की power three r minus nine equal to minus eighty four. यहाँ तक समझ में आ गया होगा आपको, ठीक हो गया। अब हम क्या करते हैं, इसमें आर की वैल्यूज़ को यहाँ पर पुट करके देखते हैं, इससे हमें पता चल जाएगा कि कौन सी वैल्यूज़ इसको सेटिस्फाई करती है। देखो आराम से पता लगेगा, जैसे आर की वैल्यू नाइन है, यहाँ पर नाइन पुट करेंगे तो नाइन सी नाइन कितना होता है वन। अच्छा नाइन यहाँ पर पुट करेंगे तो थ्री नाइन हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, है ना, ट्वेंटी सेवन माइनस नाइन हमारे पास कितना हो जाएगा, ये एटीन हो जाएगा लगभग, है ना। तो ये टू की पावर एटीन हो जाएगा और टू की पावर एटीन इससे बहुत बड़ा होता है एटी फोर से, इसका मतलब है आर की वैल्यू नाइन पॉसिबल नहीं है। आप आर की वैल्यू फाइव पुट करके देखें तो आर की वैल्यू फाइव पुट करने पे ये तो नाइन सी फाइव हो जाएगा, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन माइनस नाइन कितना हो जाएगा हमारे पास, ये अगर दोनों को माइनस करें तो ये टू की पावर साइड सिक्स सिक्स आ रहा है और यहाँ पर माइनस एटी फोर है। अब आप खुद देखें टू की पावर सिक्स जो है इटसेल्फ सिक्सटी फोर होता है, वो इससे मल्टीप्लाई होगा तो बहुत बड़ा नंबर आएगा। इसका मतलब हम तो ऐसे ही देख के बता सकते हैं कि आर की वैल्यू फाइव भी यहाँ पॉसिबल नहीं होगा, सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं। तो एट लास्ट हमारे पास क्या रह गया, आर की वैल्यू थ्री रह गई है। तो ये आर की वैल्यू थ्री ही हमारा क्या होगा, आंसर होगा। तो हमें आर की वैल्यू पता लग गई है और उसके कॉरस्पॉन्डिंग एल की वैल्यू पता लग गई है। तो आर की वैल्यू थ्री जब है उस वक्त एल की वैल्यू कितनी है, फाइव, ठीक है। तो हमें यहाँ से एल की वैल्यू मिल चुकी है। ये पहला स्टेप आपको समझ में आ गया होगा।
L ध्यान रखना फाइव आ चुका है। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब क्वेश्चन में ये कहा था and the coefficient of x minus three L is two alpha beta. तो यहाँ पर एल की वैल्यू मैंने अभी पीछे निकाल के दिखाई है आपको, फाइव है, उसको यहाँ पर पुट करेंगे तो ये कितना हो जाएगा माइनस फिफ्टीन। तो इसका मतलब ये हो गया कि कोफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर माइनस फिफ्टीन जो है वो ये है, ठीक हो गया। तो इसमें से x की पावर माइनस फिफ्टीन का जो है वो कोफिशिएंट आपको फाइंड आउट करना है। तो कैसे फाइंड आउट करते हैं उसका भी एक तरीका है। तो जो टर्म x की पावर माइनस फिफ्टीन आपको दे दे इसके एक्सपेंशन में, उसका फॉर्मूला होता है N P minus M over P plus Q. N होता है ये पावर नाइन, पी होता है जो पहली x की पावर है जो कि यहाँ पर फाइव बाई टू है, माइनस एम होता है जिसका कोफिशिएंट आपको फाइंड करना होता है, तो उसकी पावर यहाँ माइनस फिफ्टीन है, यहाँ पुट करेंगे तो ये प्लस फिफ्टीन हो जाएगा, और नीचे आपके पास हो जाएगा five by two plus five, क्योंकि क्यू भी हमारे पास, क्यू क्या है, ये है एल, और एल की वैल्यू हमारे पास कितनी है, फाइव है। तो अब हम इसको सॉल्व करते हैं, इसको सॉल्व करते हैं तो ये हो जाएगा forty five plus thirty over fifteen, तो ये seventy five over fifteen, fifteen five ज़ा, हमारे पास आर यहाँ पर कितना आ जा रहा है, फाइव आ जा रहा है। आर कितना आ गया हमारे पास यहाँ पर, फाइव आ गया। इसका मतलब है जब आर की वैल्यू फाइव होगी उस वक्त x की पावर माइनस फिफ्टीन का जो कोफिशिएंट होगा वो ये होगा। तो r इक्वल टू फाइव के लिए हम सॉल्व करते हैं, तो nine C five, nine C five इसको सॉल्व करो, कैसे लिखोगे, x की power five by two over two की पावर नाइन माइनस फाइव कितना हो गया, four, minus four over x की पावर एल, एल ऑलरेडी बता चुका हूँ हमारे पास कितना है, फाइव है, तो यहाँ पर पावर में क्या लिखेंगे, फाइव। ये किसके इक्वल है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, टू की पावर अल्फा मल्टीप्लाई बीटा। यहाँ तक समझ में आ गया होगा आपको। अब ज़रा इसको देखो, इसको सॉल्व करेंगे तो ये x की पावर माइनस फिफ्टीन ही आ रहा है, आप खुद सॉल्व करके इसको देख सकते हैं, ठीक है। तो हमें यहाँ पर इसकी ज़रूरत तो है नहीं, हमें x की पावर माइनस फिफ्टीन के कोफिशिएंट की ज़रूरत है, वही ये कोफिशिएंट है, तो हमें यहाँ पर भी इसको लेने की ज़रूरत नहीं है। तो हम यहाँ पर इसको सॉल्व कर लेते हैं, तो ये नाइन सी फाइव आ गया, ये हो गया टू की पावर माइनस फोर, और क्योंकि माइनस में है तो माइनस आगे आएगा, ये हो जाएगा फोर की power five equal to two alpha beta. यहाँ तक समझ में आ गया होगा आपको। तो माइनस सी फाइव, इसको हम टू की पावर माइनस फोर, इसको टू की पावर हम टेन लिख सकते हैं, equal to two alpha beta. यहाँ तक समझ में आ गया होगा आपको।
माइनस नाइन सी फाइव, इसको देखो ये टू की पावर सिक्स हो गया, ये टू अल्फा बीटा। अभी भी और भी करना है, अगर क्वेश्चन को ढंग से पढ़ो तो क्वेश्चन में ये कहा है कि जो बीटा है वो ऑड नंबर है और नेगेटिव भी है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व करते हैं और देखते हैं इसको सॉल्व करने पे हमारा आंसर क्या आता है, उसी हिसाब से हम अपने आंसर को आगे बढ़ाएंगे। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं हम। तो हमारे पास ये माइनस, इसको हम सॉल्व कर रहे हैं तो ये 126 आ रहा है, आप भी अपनी तरफ से सॉल्व करके देख लें। टू की power six, two alpha beta, यहाँ इक्वल टू है, क्योंकि बीटा हमें ऑड चाहिए तो इसलिए इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं 63 मल्टीप्लाई टू इंटू टू की power six equal to two alpha beta, और ये माइनस सिक्सटी थ्री इंटू टू की power seven equal to two alpha beta. तो आप कंपेयर करेंगे तो अल्फा देखो कितना आ गया सेवन और बीटा हमारे पास कितना आ गया माइनस सिक्सटी थ्री। तो हमारे पास अल्फा आ गया, हमारे पास बीटा आ चुका है। अब हम वापस क्वेश्चन में ही आ जाते हैं। अल्फा एल माइनस बीटा इसकी वैल्यू फाइंड करने के लिए कहा है, तो इसकी वैल्यू कैसे फाइंड करेंगे? अल्फा की वैल्यू हमने कितनी निकाली है, सेवन निकाली है, तो यहाँ सेवन पुट कर दो। एल की वैल्यू मैंने कितनी निकाली थी, फाइव निकाली थी। बीटा की वैल्यू हमने कितनी निकाली है, माइनस सिक्सटी थ्री, तो माइनस ऑलरेडी है तो हो जाएगा प्लस सिक्सटी थ्री, ये हो जाएगा thirty five plus sixty three, और सॉल्व करोगे तो शायद ये नाइन्टी एट हमारा आंसर आ रहा है। तो इस तरीके से बच्चों हमने इस क्वेश्चन को यहाँ पर कंप्लीटली सॉल्व कर लिया है। Thanks for watching.